Assalamu alaikum and welcome back. My name is Anas Hashim and uh, today we are going to talk about chronic bronchitis and emphysema. अच्छा, chronic bronchitis क्या होता है और Emphysema क्या होता है, इसके ऊपर मैंने लास्ट वीडियो में बात करी थी जब मैं समझाया था obstructive diseases, that is chronic obstructive pulmonary diseases COPD। And as the definition suggest के COPD में होता क्या था, एयर आपके पास ट्रैप होती थी लंग्स में, जिसकी वजह से लंग का जो टोटल वॉल्यूम था वो इंक्रीज़ हो जाता था। फिर मैंने बात की थी कि उसकी कुछ टाइप्स होती हैं जिसमें chronic bronchitis है, Emphysema है, एज़मा है, ये सब शामिल हैं। लेकिन जो दो मेन ब्रांचेस हैं उसमें हमारे पास chronic bronchitis और Emphysema है। जो थर्ड है एज़मा, वो इरिवर्सिबल है, सॉरी रिवर्सिबल है, ये इरिवर्सिबल होती है। एज़मा जो होता है वो रिवर्सिबल होता है। दूसरी बात ये कि chronic bronchitis जो है वो थ्रू अ लॉन्गर टाइम ये जाके डेवलप होता है, सेम फॉर Emphysema. तो आज हम दोनों पे बात करेंगे। और chronic bronchitis का दूसरा नाम blue bloaters भी है, जबकि Emphysema का दूसरा नाम pink puffers है। अच्छा, अब chronic bronchitis को blue bloaters क्यों कहते हैं, इसकी वजह आपको आगे यहाँ जा यहाँ तक आके समझ आ जाएगी और आप खुद समझा भी सकेंगे। मैं इस पूरे टॉपिक में जो है वो मेनली कॉन्सेप्ट से बात करूंगा कि कॉन्सेप्ट क्या है, इसकी पैथोजेनेसिस क्या है। जैसे कि मैं पहले भी वीडियोस में बात करता हुआ आ रहा हूँ, पैथोजेनेसिस या फिजियोलॉजी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आपको किसी डिजीज़ की फिजियोलॉजी, नॉर्मल फंक्शन और उसके अंदर आने वाला जो चेंज है वो पता चल जाए तो आपको सारी चीज़ें आसान हो जाती है। Symptoms पता करना हो या ट्रीटमेंट करना हो, सब आसान हो जाता है। सो, बात कर रहे थे chronic bronchitis की, तो chronic bronchitis को अगर हम बाय नेम देखें तो क्रॉनिक का मतलब हमें पता है कि for a longer time, broncho का मतलब है ब्रोंकियल वॉल, आइटिस का मतलब है इन्फ्लेमेशन। तो क्रॉनिक यानी कि लंबे टाइम तक, ब्रोंकोआइटिस यानी कि ब्रोंकियल वॉल में मौजूद इन्फ्लेमेशन का नाम chronic bronchitis है। किसी भी डिजीज़ के बारे में पढ़ने से पहले उसकी डेफिनेशन देख लेनी ज़रूरी है। तो डेफिनेशन के according productive cough for three months and for consecutively two years. तो इसका क्या मतलब है कि अगर तीन महीने तक Productive Cough हो, Productive Cough का मतलब है कि स्प्यूटम के साथ जिसमें बलगम शामिल हो, और कितना बलगम, एक्सेसिव म्यूकस होता है, ठीक है, एक्सेसिव स्प्यूटम शामिल होता है, और दो साल तक लगातार अगर हो तो इसकी डेफिनेशन किस में आएगी, उसे हम क्या कहेंगे, chronic bronchitis कहेंगे। Chronic bronchitis के symptoms, कॉजेज भी देख लेते हैं, साथ ही साथ पैथोजेनेसिस और clinical features भी देखेंगे हम। कॉजेज में अगर हम देखें तो हमारे पास शामिल है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट 90% ऑफ द केसेस में Smoking शामिल होता है। 90% ऑफ द टाइम में chronic bronchitis शो होगा तो उसमें smoking will be the main cause. Other is infection. And infection की वजह से क्या होता है, मेनली इन्फ्लेमेशन होती है और इन्फ्लेमेशन की वजह से chronic bronchitis हो सकता है। Emphysema is also one of the causes of chronic bronchitis and silica and other substances जो कि ब्रोंकियल वॉल को डैमेज करते हैं। Symptoms में आपके पास शामिल है, जैसे कि मैंने डेफिनेशन में कहा कि कफ और एक्सेसिव म्यूकस, इसके साथ साथ dyspnea और वीजिंग। Dyspnea यानी कि सांस लेने में तकलीफ होना और वीजिंग यानी कि सीटी बजना। सीटियां क्यों बज रही हैं? क्योंकि यहाँ पे नैरोइंग ऑफ ब्रोंकियल वॉल हो रही है, जो आपकी ब्रोंकियल वॉल है वो नैरो हो जाती है। अब वो क्यों होती है उसकी वजह भी हम देख लेते हैं।
तो अगर मैं आपको थोड़ी सी डायग्राम बना के अगर मैं समझाऊं यहाँ पर, तो हमारे पास ये ब्रोंकियल वॉल है, ठीक है, और वो जाके आगे जाके इस तरह तरीके से डिवाइड होती है टू ब्रोंकस में, राइट एंड लेफ्ट। यहाँ पे आपके पास लंग्स हैं, सही है। फिर मजीद वो टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में डिवाइड होगा। होता क्या है कि ये वाली जो आपकी ब्रोंकियल वॉल है, ये वाली, इनके अंदर चार आ, चार से पांच चीज़ें मौजूद होती हैं, जिसमें आपके पास एपिथेलियम मौजूद है, ठीक है, गॉबलेट सेल्स मौजूद हैं। गॉबलेट सेल्स आपको पता है क्या करते हैं, ठीक है, म्यूकस प्रोड्यूस करते, म्यूकस रिलीज करते हैं। म्यूसिनस ग्लैंड्स मौजूद हैं, ठीक है, और कार्टिलेजेस मौजूद हैं, और साथ साथ स्मूथ मसल्स मौजूद होते हैं, ठीक है। ये चार पांच चीज़ें मौजूद होती हैं। Chronic bronchitis में क्या होता है, जब आपके पास आ, कोई सब्सटेंस आता है, फॉर एग्जांपल कोई भी सिगरेट Smoking की वजह से कोई सब्सटेंस आके यहाँ पे डैमेज करता है, ठीक है, ब्रोंकियल वॉल पर, तो ब्रोंकियल वॉल क्या करती है, फौरन से अपना प्रोटेक्टिव मेथड शुरू कर देती है। अब ब्रोंकियल वॉल अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करती है, अगर आपने देखा हो कि हमें खाते हुए कोई कचरा आ जाए, अटक जाए, तो क्या होता है, हमें फौरन खांसी आती है, that is due to mucociliary escalator, ठीक है। तो इससे क्या होता है, हमारा जो म्यूकस होता है वो क्या करता है, कोशिश करता है निकाल दे जो भी सब्सटेंस आए या बैक्टीरिया आए या कोई भी जरासीम आए, उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो वैसा ही यहाँ पर भी होता है, जब Smoking होती है तो Smoking के जो पार्टिकल्स हैं उसको हटाने के लिए, ख़त्म करने के लिए आपके पास यहाँ पे बहुत सारा म्यूकस बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। वो म्यूकस क्या करता है, फिर इसके बाद म्यूकोसिलियरी एस्केलेटर के थ्रू हमारे मुंह के जरिए बाहर निकल आता है थ्रू अ कफ। लेकिन क्योंकि लंबे टाइम तक अगर Smoking हो रही है, जो कि for example more than ten pack years है, ठीक है, more than ten pack years है, पैक ईयर्स मैं अभी समझाता हूँ क्या होता है, बल्कि मैं समझा ही देता हूँ। पैक ईयर की डेफिनेशन अगर आपको समझनी है कि पैक ईयर्स किस तरह काउंट करते हैं, तो उसके लिए आपको देखना है number of cigarettes, number of cigarettes multiply कर दें कितने साल तक पी रहे हैं, ठीक है, number of cigarettes per day, यानी कि फॉर एग्जांपल कोई एक बंदा है जो कि एक दिन में बीस सिगरेट पीता है तो ट्वेंटी लिख दिया, मल्टीप्लाई बाय कितने साल तक पी रहा है, फॉर एग्जांपल दस साल तक पी रहा है, ठीक है, और डिवाइडेड बाय इस दो, इन दोनों नंबर्स को, ईयर्स को मल्टीप्लाई बाय कितने, अगर दस साल से पी रहा है तो टेन, और डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी से, twenty is a standard number, ठीक है। अब इसका अगर हम आ, निकालें आंसर तो twenty into ten two hundred and divided by twenty will be ten, तो यहाँ आंसर हमारे पास क्या आ गया, टेन पैक ईयर्स। तो जो भी शख्स जिसकी जो पैक ईयर है वो टेन से ज़्यादा है, उसमें ज़्यादातर चांसेस है chronic bronchitis का। अब देखिए दस साल से वो बीस सिगरेट्स पी रहा है पर डे के हिसाब से, तो यहाँ पे कितना डैमेज हो रहा होगा लंग्स के वॉल पर, उसकी वजह से क्या होगा, म्यूकस रोजाना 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 बनता रहेगा, ठीक है, बार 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 म्यूकस बनेगा। अच्छा, एक चीज़ याद रखें कि कोई भी चीज़ जब ओवरलोड होती है हमारी बॉडी में तो उसके अंदर शामिल हो जाता है hypertrophy.
फॉर एग्जाम्पल अगर हम जिम जाते हैं, हम मसल्स बनाते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, हम मसल्स को ओवरलोड करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, hypertrophy होती है मसल्स की, मसल्स बनना शुरू हो जाते हैं। इसी तरीके से जब म्यूकस बार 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 बनेगा तो यहाँ पे मौजूद म्यूसिनस ग्लैंड्स जो हैं, जो ग्लैंड्स म्यूकस बनाते हैं, वो क्या होंगे, उसमें hypertrophy हो जाएगी, सही है, वो बड़े होना शुरू हो जाएंगे, जिसकी वजह से जो ब्रोंकियल वॉल है ये यहाँ से बड़ी हो जाएगी। साथ ही साथ म्यूकस की एक लेयर बनी हुई होती है यहाँ पे। तो अब क्या होगा, ये जो हमारे पास ब्रोंकियल की वॉल थी जो अच्छी खासी बड़ी थी, क्योंकि म्यूसिनस ग्लैंड्स बड़े हो गए तो ये ब्रोंकियल वॉल अंदर दब गई और साथ ही साथ म्यूकस बहुत सारा आ गया, तो अब ब्रोंकियल वॉल क्या रह गई, नैरो रह गई, यानी कि नैरोइंग ऑफ ब्रोंकियल वॉल हो गया। और जब कोई भी चीज़ नैरो हो जाती है और उसमें से हवा पास करने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है, उसमें से सीटी बजती है, ठीक है, हम सीटी बजाते हैं ना, मुंह बंद करके हवा तेज़ से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है, सीटी बजती है। तो नैरोइंग ऑफ ब्रोंकियल वॉल में क्या होगा, हमारे पास वीजिंग होगी, जो कि आप इसके वन ऑफ द symptoms थे। अच्छा, म्यूकस वॉल जो है ये कितनी बढ़ जाती है, ये इसका जो रेशो है वो कितना होता है, उसको समझाने के लिए रीड इंडेक्स बताते हैं। अब ये बात समझनी जरूरी है कि रीड इंडेक्स क्या होता है। तो रीड इंडेक्स कहते हैं, पहली वाली बात समझ आ गई, hypertrophy ऑफ म्यूसिनस ग्लैंड्स कैसे हुआ। अब बात करते हैं कि रीड इंडेक्स कैसे बढ़ जाता है इसमें। देखिए रीड इंडेक्स कहते हैं, ये आपके पास ब्रोंकियल वॉल के अंदर ये जो शामिल है पूरी वॉल के जो एपिथेलियम, कार्टिलेज, स्मूथ मसल और म्यूसिनस ग्लैंड्स, इन सबको और म्यूसिनस ग्लैंड को, ये जो ग्लैंड है इसका इस पूरे के साथ रेशो अगर निकाला जाए तो नॉर्मली पॉइंट फोर आता है आंसर। समझ आ रही है? ये यानी कि पॉइंट फोर जगह घेरता है टोटल की। लेकिन जिस बंदे के अंदर chronic bronchitis शामिल हो तो उसका जो रीड इंडेक्स है जो कि पॉइंट फोर आना चाहिए वो पॉइंट फोर से ज्यादा आता है, जबकि कित, आ, कितना आता है वो पॉइंट फाइव या इससे ज्यादा आता है, ठीक है। तो Reid index will be increased more than point five, यानी कि इसके म्यूसिनस ग्लैंड्स ने जो जगह घेरी है वो पॉइंट फाइव से ज्यादा जगह घेर ली, आधे से ज्यादा वॉल की जगह घेर ली है। तो पहली बात समझ आ गई, दूसरी बात समझ आ गई, तीसरी बात समझ आ गई, ठीक है। कॉजेज हमने देख लिए। अब बात करते हैं clinical features की। क्लिनिकली हमें क्या नजर आएगा? <clears throat> क्लिनिकली हमें cyanosis नजर आएगी। अब what is cyanosis? Cyanosis आपको पता है, cyanosis ब्लू बेबीज जिसे हम कहते हैं, यानी कि स्किन का कलर ब्लू हो जाना। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है म्यूकस प्लग। इस बात को समझाने के लिए मैं यहीं पर ही समझा देता हूं इस बात को भी। आपके ऐसी ब्रोंकियल वॉल थी, ठीक है, इसी तरीके से ये ब्रोंकस में राइट और लेफ्ट ब्रोंकस में भी चला गया, ठीक है। अब यहाँ पे म्यूकस की वजह से क्या हो रहा है, ठीक है, ये म्यूकस जो है ये नीचे जाके टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में जाएगा, ठीक है, air sacs में भी जाएगा, एल्वियोलाई में भी जाएगा, ठीक है, यानी कि ये <clears throat> हर जगह अंदर जाके म्यूकस बैठ गया है। अगर आप एल्वियोलाई का ऐसे शेप देखें तो एल्वियोलाई के अंदर ये म्यूकस क्या हो जाएगा, भर जाएगा। इसकी वजह से जब एयर एक्सचेंज करनी होगी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, तो क्या होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड होगी वो ट्रैप हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं निकल सकेगी और इसी तरीके से ऑक्सीजन अंदर नहीं आ सकेगी, ठीक है। यानी कि जो ब्लड है आपके पास, जो यहाँ से ब्लड गुजर रहा है, ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर जो मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड है वो वापस बाहर निकल नहीं पा रहा और जो ऑक्सीजन एल्वियोलर लेकर आया है वो ब्लड के अंदर जा नहीं पा रहा। तो इसकी वजह से क्या होगा, partial pressure of oxygen will be decreased, यानी ऑक्सीजन की तादाद इस बंदे के अंदर कम हो जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड की तादाद बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से cyanosis होता है, ठीक है। Last thing is increase risk of cor pulmonale. अब कॉर पल्मोनेल भी समझाना जरूरी है। तो कॉर पल्मोनेल क्या होता है, देखिए आसान सी बात है, कोरोना वायरस में भी वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं ये भी साथ साथ समझा देता हूँ। <clears throat> कॉर पल्मोनेल में क्या होता है बेसिकली, आपके पास लंग्स से, ठीक है, लंग्स का काम क्या है, मेन काम क्या है, लंग्स का मेन काम है ऑक्सीजन ट्रांसफर करना टू ब्लड वेसल्स। अब अगर लंग में कोई डैमेज है या कोई फाइब्रोसिस हो गई है या आपके पास इन्फ्लेमेशन हो गई है, तो उसकी वजह से क्या होगा, ऑक्सीजन ट्रांसफर नहीं हो पा रही होगी ब्लड वेसल्स में। तो नॉर्मली आपकी बॉडी क्या करेगी, ब्लड वेसल्स को ऑर्डर देगी एक तरीके से कि ब्लड की जो वो है स्पीड है उसको बढ़ा दो, यानी कि जो ब्लड का प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाएगा। जब यहाँ से ब्लड वेसल्स के अंदर से प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, यानी कि प्रेशर इंक्रीज बढ़ता जा रहा है प्रेशर, जब यहाँ प्रेशर बढ़ेगा तो यहाँ से जो लंग्स के साथ यहाँ से जो ऑक्सी ब्लड यहाँ से जो ब्लड लेकर जा रहे हैं वो कहाँ लेकर जाएंगे, हार्ट के अंदर, right atrium then right ventricle. तो राइट वेंट्रिकल में जितना ब्लड जा रहा है उसकी तादाद क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इसी तरीके से लंग्स की वजह से, अब क्योंकि लंग्स में ऑक्सीजन पूरा ट्रांसफर नहीं हो रहा तो टिश्यूज को ट्रांसफर नहीं हो रहा होगा, तो टिश्यूज को ज़्यादा ऑक्सीजन तो चाहिए, तो वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा ब्लड की तादाद बढ़ाओ, सप्लाई तेज करो। सप्लाई तेज करने की वजह से क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा। प्रेशर इंक्रीज करने से क्या होगा, हार्ट पे जोर पड़ेगा, और कौन सी साइड पे, राइट वेंट्रिकल पे। राइट वेंट्रिकल पे क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा, and it will be due to pulmonary hypertension. Pulmonary hypertension की वजह से राइट वेंट्रिकल पे क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा। तो पल्मोनरी वेंट्रिकल की क्या होगी, मैंने जैसा बताया था कि किसी भी चीज़ के ऊपर लोड अगर बढ़ाओ तो क्या होता है, उसकी hypertrophy हो जाती है। तो राइट वेंट्रिकल की क्या हो जाएगी, यहाँ पे hypertrophy हो जाएगी। और hypertrophy के बाद क्या होगा, जब वो पंपिंग इंक्रीज करेगा तो हो सकता है कि यहाँ पे क्या हो जाए, राइट हार्ट फेलियर हो जाए। और राइट हार्ट फेलियर क्यों हुआ था, क्योंकि राइट वेंट्रिकल की hypertrophy हो गई थी। एक लिमिट आएगी ना, जिस लिमिट के बाद वो वेंट्रिकल हाइपरट्रोफाइज नहीं हो सकेगा, वो अपना फंक्शन नहीं करेगा। और राइट वेंट्रिकल की hypertrophy क्यों हुई थी, पल्मोनरी हाइपरटेंशन की वजह से। और वो क्यों हुआ था, कॉर पल्मोनेल, that is यहाँ पे आपके पास ऑक्सीजन ट्रांसफर नहीं हो रहा था। So that is all about cor pulmonale, क्या इसका इस तरीके से रिलेशन होता है। So that is all about chronic bronchitis. और blue bloaters क्यों, क्योंकि cyanosis हो जाती है यहाँ पे, और bloaters यानी कि ब्लोटिंग होना शुरू हो जाती है, म्यूकस की ब्लोट्स आना बनना शुरू हो जाते हैं। So that's all about chronic bronchitis. Now moving forward to emphysema.
नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं Emphysema. ठीक है, Emphysema की अगर डेफिनेशन देखी जाए तो आ, इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, डिस्ट्रक्शन ऑफ एल्वियोलर सेक्स। ठीक है, अब एल्वियोलर सेक्स क्या होते हैं, आ, हमने पढ़ा था यहाँ पे हमारे पास ब्रोंकियल वॉल, इसके बाद ब्रोंकस, ब्रोंकस के बाद लोबुलर आता है, फिर लोबार, फिर इसके बाद एल्वियोलर सेक बनते हैं। ठीक है, और एल्वियोलर सेक के अंदर क्या शामिल होता है, एल्वियोलाई शामिल होता है। अब एल्वियोलर सेक जो होते हैं एक तरीके से बॉल टाइप बनी हुई होती है एल्वियोलर सेक्स इस तरीके से आपके पास, ठीक है, और उसके अंदर एल्वियोलाई शामिल होता है। अगर एल्वियोलर सेक्स की डिस्ट्रक्शन हो जाए, एल्वियोलर सेक्स की डिस्ट्रक्शन होने की वजह से क्या होता है, इलास्टिक रिकॉइल जो है वो खत्म हो जाता है। इस तरीके से एल्वियोलर सेक्स बने हुए होते हैं, अगर उनके दरमियान डिस्ट्रक्शन हो जाए तो क्या होगा, रिकॉइल, इलास्टिक रिकॉइल जो है वो खत्म हो जाएगा। अब देखो इलास्टिक रिकॉइल जो है, यानी कि इनहेल तो कर लिया, इलास्टिक रिकॉइल खत्म हो गया तो एक्सहेल करना क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। और जब एक्सहेल करना मुश्किल हो जाएगा तो collapse of airway, that is exhalation में difficulty, and that is airway यानी कि ऑक्सीजन या air trapping, and that is the type of COPD यानी कि chronic obstructive pulmonary disease. Causes क्या है, uh, अगर कॉजेज की बात करें तो मैं कहूंगा कि एक मेन कॉज है, that is imbalance. किस चीज का इम्बैलेंस, that is protease और एंटी प्रोटीएस का इम्बैलेंस, यानी कि प्रोटीएस की तादाद या तो बढ़ जाना या फिर एंटी प्रोटीएस की तादाद कम हो जाना। समझाता हूं क्या बात है। प्रोटीएस कहते हैं उस एंजाइम को जो कि कैटलाइज कर देता है यानी तोड़ देता है प्रोटीन्स को, पॉलीपेप्टाइड्स को। देखा जाए तो हमारी बॉडी में काफ़ी सारी चीज़ें प्रोटीन या पॉलीपेप्टाइड से बनती हैं। अगर प्रोटीएट्स की तादाद बढ़ जाएगी तो क्या होगा, बॉडी में डिस्ट्रक्शन, सेल्फ डिस्ट्रक्शन शुरू हो जाएगी। तो उस चीज़ को रोकने के लिए एंटी proteases होते हैं, anti proteases जो कि इसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं। अब anti proteases में सबसे ज़्यादा जो कॉमन एंटी प्रोटीएस है वो है alpha one anti trypsin. Alpha one anti trypsin आपके पास बनता है लिवर के अंदर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी सेल्स में मौजूद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर तैयार होता है हेपेटोसाइट्स में, लिवर सेल्स में। ठीक है, मेन कॉज है Smoking. यहाँ पे भी Smoking मेन कॉज है, क्यों? क्योंकि Smoking ट्रिगर करता है proteases को। कैसे करता है वो हम पैथोजेनेसिस में बात करते हैं। पैथोजेनेसिस अगर हम देखें तो पैथोजेनेसिस में लिखा हुआ है सेंट्रियासिनस और पेनासिनस। क्या मतलब हुआ समझ आ जाएगा। देखो Smoking की जो मैंने बात करी थी, Smoking की वजह से क्या होता है, ब्रोंकस में यहाँ पे आपके पास वही एलर्जेंस आ गए, ठीक है, Smoking एजेंट्स आ गए, वो क्या करेंगे, वो इन्फ्लेमेशन करवाएंगे, वो डिस्ट्रक्शन करेंगे, डैमेज करेंगे आपके ब्रोंकियल वॉल को, जिसकी वजह से क्या होगा, न्यूट्रोफिल्स और मैक्रोफेजेस रिलीज होंगे। इन्फ्लेमेशन कहीं भी होती है, सबसे पहले कौन आता है, न्यूट्रोफिल और मैक्रोफेजेस, और उन दोनों में से रिलीज होता है proteases. अब कोई बंदा लगातार Smoking करता जा रहा है, करता जा रहा है, तो उसके अंदर न्यूट्रोफिल्स और मैक्रोफेजेस की तादाद हमेशा क्या होगी, इंक्रीज रहेगी, जिसकी वजह से proteases हमेशा बनते रहेंगे। और जब proteases ज़्यादा बनते रहेंगे तो proteases क्या करेंगे, एल्वियोलर सेक को डिस्ट्रॉय करेंगे। एल्वियोलर सेक को डिस्ट्रॉय करने से इलास्टिक रिकॉइल खत्म होगा, इलास्टिक रिकॉइल खत्म हो जाएगा तो exhalation नहीं होगी, एयरवे कोलैप्स हो जाएगा। तो ये जो टाइप है वो क्या है, इसकी पैथोजेनेसिस क्या है, सेंट्री एसिनस वाली है। अब सेंट्री एसिनस में क्यों कह रहा हूं मैं समझाता हूं।
ये समझ आ गया Smoking का तरीक, यानी कि Smoking किस तरह Emphysema से रिलेटेड है। अब Smoking में सेंट्री एसिनस क्यों होता है, देखिए मैं यहाँ पे समझाऊं अगर थोड़ा सा। एसिनस कहते हैं टर्मिनल ब्रोंकियोल्स, आपको याद होगा टर्मिनल ब्रोंकियोल इस तरह आती है, इसके बाद फ्लावर टाइप शेप बनता है, ठीक है। इस तरीके से जो शेप बनता है उसको हम कहते हैं एसिनस, इस पूरे को कहते हैं हम एसिनस। और एसिनस के अगर सेंट्रली पार्ट में, यहाँ पे इस पार्ट पे अगर एल्वियोलर सैक का डैमेज हो जाए सेंट्रली पार्ट पे, तो उस टाइप को हम कहते हैं सेंट्री एसिनस। और ये मोस्ट कॉमन किस में होता है? Smoking में, बल्कि होता ही Smoking की वजह से है ये सेंट्री एसिनस, ठीक है। और ये सबसे ज्यादा कॉमन कहां पर है? अपर लोब में। तो इसको याद करने का तरीका ऐसे सोच लें, क्योंकि स्मोक है, स्मोक कहाँ जाता है? हवा में जाता है, ऊपर जाता है, तो ये हमेशा आपके अपर लोब्स को डिस्ट्रॉय करेगा। सेकंड टाइप है आपके पास पेनेसिनस। मैंने कहा था या तो proteases बढ़ जाएं जो कि Smoking में हो रहा है, बज़ाहिर हमें नजर आ रहा है, या तो फिर anti proteases कम हो जाए। जाहिर है अगर proteases बढ़, जब proteases बनता है किसी भी चीज़ वजह की वजह से बनेगा अगर proteases, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए anti proteases आएगा। लेकिन अगर anti proteases की तादाद ही कम है, डेफिशिएंसी है, तो proteases की तादाद जितनी भी हो वो डैमेज तो करेगा। तो anti proteases की अगर डेफिशिएंसी होगी, यानी Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी होगी, तो जो टाइप का Emphysema होगा वो होगा पेन एसिनस। इसका भी आपको रिलेशन समझ आ जाएगा, यानी कि जब आपके पास Alpha वन एंटीट्रिप्सिन कम होगा तो proteases ज्यादा बढ़ जाएगा, जब proteases ज्यादा होगा तो आपके पास air sac destroy करेगा, air sac destroy करेगा तो कोलैप्स, कोलैप्स Emphysema, ठीक है। Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी होती क्यों है? होती है इस वजह से क्योंकि misfolding of gene mutation. यहाँ पे जो जीन है जो कि Alpha वन एंटीट्रिप्सिन लिवर के हेपेटोसाइट्स में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर बना रहा है, उसके अंदर मसला आ रहा है, उसके अंदर म्यूटेशन है, उसके अंदर misfolding है, जिसकी वजह से नॉर्मल Alpha वन एंटीट्रिप्सिन नहीं बन रहे, a1AT मैं कहूँगा इसको, ठीक है। अब दो तरह की जीन्स होती हैं, one is P I M PIM M normal gene होती है, और एक होती है पी I Z जो कि म्यूटेटेड जीन होती है। नॉर्मली आपको जीन क्रोमोसोम, ये नंबर क्रोमोसोम नंबर 14 में मौजूद होती है, ठीक है। ये जीन्स नॉर्मली आपको दो जीन्स चाहिए, दो अलील्स चाहिए होती है, ठीक है। तो एम तो एक अलील हो गई, तो यानी कि अगर दो एम होंगे तो दो नॉर्मल अलील्स हो गई। क्या इसमें Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी होगी? नहीं होगी, क्योंकि नॉर्मल है, तो नॉर्मल में Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी नहीं होती। लेकिन अगर इस एम की जगह अगर एक जेड आ जाए, और जेड क्या है? म्यूटेटेड जीन है, तो एक सही है और एक खराब है, यानी 50% नॉर्मल है, 50% म्यूटेटेड है, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं हेट्रोजाइगस, सही है, क्योंकि दो अलग अलग गैमीट्स हैं और एसिम्टोमेटिक होती है। ये कंडीशन जो होती है ये एसिम्टोमेटिक, यानी कि इसके अंदर symptoms शो नहीं होते, हो तो Emphysema ही रहा है लेकिन इसके अंदर symptoms शो नहीं हो रहे। हाँ, अलबत्ता Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की यानी कि क्वांटिटी कम है, बन रही है लेकिन कम है, इसलिए symptoms शो नहीं होते। लेकिन अगर proteases की तादाद इसमें बढ़ जाए, यानी कि अगर किसी बंदे को हेट्रोजाइगस है और वो उसके बाद ऊपर थोड़ी सी भी Smoking करेगा तो उसके लिए क्या हो जाएगा? Emphysema कॉज हो जाएगा। आसान सी बात है।
एक और कंडीशन पिज, यानी कि जेड जेड दोनों एबनॉर्मल जीन्स है, यानी कि होमोजाइगस हो गया। इसका मतलब है Alpha वन एंटीट्रिप्सिन बन ही नहीं रहा सिरे से। तो अगर छोटा सा भी इंफेक्शन होता है, छोटी सी भी इन्फ्लेमेशन होती है जिसकी वजह से प्रोटीएज की तादाद बढ़ जाती है, तो आपके पास क्या हो जाएगा, डायरेक्ट Emphysema हो जाएगा। तो ये जो कंडीशन है ज़्यादा खतरनाक है, ये कंडीशन कम खतरनाक है। इसके साथ Smoking अगर जोड़ दिया जाए, अगर इसके साथ Smoking जोड़ दिया जाए तो ये भी खतरनाक हो जाएगी, लेकिन अलबत्ता पिज जो है वो ज़्यादा खतरनाक है। इसमें जो आपके पास Emphysema होता है वो होता है पेन एसिनस। पेन का मतलब होता है कंप्लीट एसिनस। अब यहाँ मैंने क्या बात की थी एसिनस में, सेंट्रली यहाँ पे आपके पास जो था वो elastic recoil damage हुआ था, air sacs damage हुए थे। लेकिन जब Alpha वन एंटीट्रिप्सिन सिरे से बन ही नहीं रहा तो पेन एसिनस होगा, यानी कि ये पूरे में आपके पास क्या होगी, डिस्ट्रक्शन होगी, और ये ज्यादा खतरनाक है। आगे बात करते हैं clinical features की। Clinical features की बात करते हैं। Clinical features में हमारे पास शामिल है, लेकिन पहले मैं बात कर लेता हूँ डायग्नोसिस की, किसकी डायग्नोसिस कैसे होती है। <clears throat> Chest x ray करवाएंगे, चेस्ट x ray से हमें पता चलेगा barrel chest. अब what is barrel chest? Barrel chest कहते हैं बैरल शेप्ड को, ठीक है, यानी कि एंटीरियर और पोस्टीरियर जो डायमीटर है वो इंक्रीज हो जाएगा और जो डायफ्रामेटिक है वो डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो एक बैरल शेप बन जाएगी कुछ इस तरीके से, इस तरीके से शेप, ठीक है। तो इसको कहते हैं हम बैरल शेप्ड। और इसकी वजह क्या है, क्योंकि ऑक्सीजन जो है या एयर जो है वो लगातार लंग्स के अंदर ट्रैप हो रही है, तो उसकी वजह से जो कैपेसिटी है, जो लंग की वॉल्यूम है वो इंक्रीज होता जाएगा, जिसकी वजह से जो हमारे रिब्स हैं वो भी एक्सपेंड हो जाएंगे। और barrel chest हमें एक और जगह भी नजर आएगा, barrel chest हमें नजर आएगा COPD के दूसरी type, that is chronic bronchitis में भी। इसके अलावा हम biopsy करवा सकते हैं। Biopsy से हमें क्या पता चल जाएगा, biopsy करवाएंगे हेपेटोसाइट्स की। हेपेटोसाइट्स में हमें मिलेगा PAS positive, that is PAS एक स्टेन है जो हमें हेपेटोसाइट्स में मौजूद Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की accumulation के बारे में बताएगा। तो वो accumulation क्यों होगी, जब आपके पास म्यूटेटेड जीन बनेगी, ठीक है। तो म्यूटेटेड जीन की वजह से वो हेपेटोसाइट्स के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में क्या होना शुरू हो जाएंगे, एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएंगे और हमें PAS positive नजर आएगा। तो ये एक डायग्नोसिस कर देगा बिटवीन पेन एसिनार और Centriacinar में, ठीक है, यानी कि पिस पॉजिटिव है, इसका मतलब है हमारे पास Alpha वन एंटीट्रिप्सिन डेफिशिएंसी है। इसकी accumulation की वजह से एक और काम होता है, एक और चीज़ होती है, उसको हम कहते हैं सिरोसिस। सिरोसिस अगर आपको याद हो तो that is a liver damage, ठीक है, लिवर की फाइब्रोसिस हो जाना, आ, ये होता है Alpha वन एंटीट्रिप्सिन की accumulation में। लेकिन फिलहाल इस पर हम बात नहीं कर रहे क्योंकि हम लंग्स का टॉपिक पढ़ रहे हैं। Clinical symptoms की अगर हम बात करें तो हमें dyspnea, सांस लेने में तकलीफ, कफ विथ मिनिमम स्प्यूटम, ये जो पॉइंट है ये chronic bronchitis से डिफरेंशिएट करेगा। कफ विथ मिनिमम स्प्यूटम, इसमें स्प्यूटम नहीं होता क्योंकि इसमें ऐसा कोई म्यूकस का काम ही नहीं है, म्यूसिनस ग्लैंड्स का कोई काम ही नहीं था। साथ में प्रोलॉन्ग्ड एक्सपायरेशन, अब सांस निकालने में क्या हो रहा है, टाइम लग रहा है। क्यों टाइम लग रहा है? क्योंकि elastic recoil खत्म है, तो अब सांस कैसे निकालेगा, ठीक है, इसकी वजह से क्या होगा, पर्स लिप्ड होंगे। तो इसको कहते हैं पिंक पफर, क्योंकि पर्स पफ पफ बना देते हैं हम। और पिंक क्यों? क्योंकि जो शक्ल हो जाती है इंसान की लाल हो जाती है जान लगा के सांस निकालने में। जान लगा के सांस निकालने के लिए एक और भी चीज़ की ज़रूरत होती है, वो हमारे होते हैं एसेसरी मसल्स, वो मसल्स जो हमें एक्सपायर करने में मदद करते हैं। तो यहाँ पे हमें एक्सपायर जो एसेसरी मसल्स हैं वो हेल्प करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, लॉस ऑफ वेट हो जाता है। तो Emphysema में आपके पास लॉस ऑफ वेट नजर आएगा, जबकि chronic bronchitis में आपके पास लॉस ऑफ वेट नजर नहीं आएगा। यहाँ पे pink puffers नजर आएंगे, वहां cyanosis नजर आएगा। साथ ही साथ यहाँ पे हाइपोक्सीमिया और कॉर पल्मोनेल, कॉर पल्मोनेल की वही वजह है क्योंकि elastic recoil खत्म हो जाएगा, ब्लड कैपिलरीज जो हैं वो डैमेज हो जाएंगी। ब्लड कैपिलरीज जब डैमेज होंगी तो ऑक्सीजन सही से प्रोवाइड नहीं होगा, फिर वो क्या करेगा, पीछे से वापस पल्मोनरी हाइपरटेंशन इंक्रीज करेगा और फिर राइट वेंट्रिकुलर और फिर राइट हार्ट फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे। हाइपोक्सीमिया, डिक्रीज्ड आपके पास ऑक्सीजन इन ब्लड, वही बात आ गई जो कि हमारे पास लंग डैमेज में होती है। So that's all about emphysema और chronic bronchitis. I hope you got जो मैंने अभी तक समझाया है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर हम बात करेंगे।